एक पल में छीना जिसको दुनिया थी मेरी वो धूप में साया खुशियों का रास्ता था वो नीद की चादर थी खाबों का तक्या वो सोचों में पलपल गे अब जो नहीं है वो ये कैसी मुश्किल है कैसा इंतहा रवा मेरे हां मुझे को इतना तो बता तूटा हर रिश्टा जो तू रूटा मीकु अब अपना रंग दिखा रहा है मेरी ही उलाद को मेरे खिलाफ कर रहा है पर या तुम अपनी सोच को बदलो परना कोई नहीं रहेगा तुम्हारे पास कैसे सिच्वेशन को नॉर्मिल करो एक तरफ मेशार की खुशी है और दूसी तरफ छोटी मामा की जड़ मैं दोनों को खुश देखना चाता हूं मामा किती बार मुझे तुम्हें याद दिलाना पड़ेगा कि वो तुम्हारा सगा नहीं सोतेला भाई है वो मुझे सगे भाई से बढ़कर चाते हैं और अगर सोतेले भाई ऐसे होते हैं तो अल्ला सबको सोतेला भाई दे और अगर उलाद तुम्हारी तना होती है तो काश में बे उलाद ही होता है हाई मीकू अभी मिल सकती हो इस वत तुम हमेशे है मेर जंसी में क्यो रहते हो नहीं घर जा रहा था तो अचा तुम्हें बता दूंगे वो लड़की कौन है तो खुशी छुपाई नहीं जा रही यही समझना तो फिक करूं अभी मैं ममा से बूछ लो तो बताती हूं अचा जल्दी बूछ के बताओ में वेट गया रहा है हाँ, ओके बाई हाँ, ओके, बाई हाँ, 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 जल्दी चुलो बड़ी मुश्कल से जाज़त मिलिये थोड़ी देख की, लेस्गो अच्छा हाँ, मुपक्षा मैं अच्छा हाँ, मुछा अच्छा मैं अच्छा मैं अच्छा मैं आजख लियत हाँ आजाओ अच्छा ठीक है मैं बात में बात करती हूँ हाँ खुदा आफिस कोई काम है क्या नहीं आपको बताने आई थी के वलीद इमान को बहू बनाने पर राजी हो गया हाँ तो अच्छी लड़की है इमान उसमें बुरा ही किया आप ठीक है रही हैं आपको मेरे अलावा सब ही अच्छे है आखिर क्या अच्छा ही उस लड़की में जब देखें मूँ ठाके यहां पर आ जाती है क्या शरीफ लड़कियों का ये तो और तरीका होता है भरी तुम बिला वज़ा बात का बतंगर बना रही हो अच्छी खासी लड़की है वो बच्पन से जानते हैं आती है इस घर में बलके वो तो कितने काम आई है हमारे अच्छी तरह जानती हूँ कितने काम आई है अपा अच्छा तुम क्या चाहती हो हम मीकू की शादी उससे ना करें भी आप लोग मीकाईल की शादी जिससे भी कराएं मुझ इससे कोई मतलब नहीं है लेकिन मैं आप लोग को ये बता देना चाहती हूं कि मैंने ये फैसला कर लिया कि मैं मिशाल की शादी करा रही हूं और मैंने लड़का ढूंड लिया लड़का ढूंड लिया कौन है वो लड़का मिस्स फरेत वकार का बेटा अमेरिका में बढ़ता है दो तीन दिन में पाकस्तान आ रहा है और मैं मिशाल की शादी उसी से करा रही लेकिन फरी मिशाल तो बेवकूफ है वो जजबाती हो रही है कुछ वक्त गुजड़ेगा तो अली को भूल जाएगी बजरती है मिकू मैं जानती हूँ कि तुम मेशाल से बहुत मुहपत करते हो और शादी करने का फैसला भी तुम उसी के लिए कर रहे हैं लेकिन प्लीज तुम जो भी फैसला करो बहुत सोच समझ कर करना क्योंकि बाज उकाद जलबाजी में किये गए पैसला की सजा इंसान को सारी जिंदगी जहिलनी पड़ अच्छा तुम आज फलसफे का मूड है मैडम का वैसे भी तुम जिन ख़चात के बारे में जिकर कर रही हो ऐसा कोई सी नहीं को लड़की बहुत अच्छी है अच्छा कब से जानते हो से बहुत सालों से किसी से महबत करते हो और तुमने मुझे बताया भी नहीं वैसे सच पूछो तो मुझे खुद इस बात के बारे मैं अंदाजा नहीं था लेकिन अब लगने लगा है जिससे बहुत सालों से जानता हो से नहीं वो मेरी महबत से अंचान है बहुत प्यार के अच्छा से बहुत प्यार के अच्छा से हच्छा कौन है वो कौन है कौन कर दो कर दो कि या कह रहीएं पुखवाँ? वो ऐसा कैसे कर सकती है? ठीक कह रही हूँ मैं उसने तो फ़ड़ से बात भी कर लियी कुछ ना कुछ करके उनने समझाना होगा वो जो कुछ कर दो पहुत कर दो उसे अगर यह itelा अगर एनदाह होता किसी वज़ा से तो मैं भी परिशान हूँ कितनी मुश्किल से मैंने मिशाल को समझाया था कि वो अपनी पढ़ाई पर तबज्ज़ दे सब कुछ खराब कर दिया इस फारी ने एक नई मुसीबत खड़ी कर दी हमारे लिए तो ठीक है मैं बात करता हूं मामा से तुम सीधी बात भी करोगे तो उसका उलटी मतलब लेगी वो तो पुपो आप क्या चाहती है हम कुछ ना करें हाथ पे हाथ धरे बैटे रहे मिशाल को अकेला चोड़ दे हम अच्छा ठीक है मैं बलीद से बात करती हूं वाहिद एक वो है इस घर में जिसकी वो बात नहीं डालती शरी वो असलाव ने कुम ममा असलाव ने कुम पापा अब बड़ा कहाओ पूक में यह बाप आप लोग खाये है घर का नहीं कब इसके हलक से नीचे उतरता है अब क्या एओ कि एकी मेकु के साथ बायर से ममा मेने कुछ नहीं खाया बस ठकन हो रही है, मैं रेस्ट करने जा रही हूँ सही दिसे समझाया है, ये क्या हो रहा है हर वक मीकू के साथ भूमती रहती है धिन को मुझे कहके गई, कि मैं थोड़ी ज़र में वापस आ जाओंगी और देंके तो, रात हुई है तब वापस आई है अब बेटी के लिपरेशान होना छोड़ देना जाँ बेडम मैंने आपकी परेशानियों काहल ढूंड लिया है कैसा हल, क्या कहना चाहते हैं अज वली साब की कॉल आई थी वह मारी बेटी को अपनी बहू बनाना चाहते क्या आप सच के रहे मुझे जूट बोलने की क्या जरूरत है लेकिन अगर ऐसी बात है तो उन्हें तो घर पर आके रिष्टा मागना चाहिए था ऐसी बात है फोन पर तो नहीं होती ये बात मैंने भी कही थी उसे लेकिन उन्होंने कहा कि अभी एक बिस्निस ट्रोल पर बाहर गए है वापस आकर बाकाइदा रिष्टा लेने आएंगे अभी तो सिर्फ उन्होंने अपना इरादा जाहिर किये रहे या अल्ला तेरा लाग लाग शुकर है अल्ला ने मेरी सुन दी मैं तो आज ही शुकराने के नफिल पड़ूँगी अपदा नहीं यह सही है नहीं लेकिन मैं चाहता हूँ कि एक बार बेटी से उसकी मरसी पूछ लो जैसा ना हो कि बाद में कहें कि उससे पुछाता है कुछी यह तो आप बिल्कुल ठीक कह रहे लेकिन आप फिकर मत करें मैं खुद बात कर लूँ यूससे अच्छा खाना तो खाएं अँ खार हूँ पुछ मुझे का बना है शुक्त अब हमारे दर्मियान कोई नहीं आ सकता अली सब हमारे साथ है हाँ हाँ मुझे भी अब ऐसा ही लगता है और ये सब मीकू भाई की वज़ा से हुआ है अली अगर भाई शादी के लिए नहा ना करते तो सब हमारे पीछे पढ़े रहते अब तुम लोगों को उनके लिए लड़की ढूनी चाहिए ताकि ये ना हो कि वो अपना इरादा बदलने बिलकुल नहीं हो सकता लड़की तो हमने ढूंड लिये और भाई उसे पसंद भी करते है वाँ? मीकू भाई किसी को पसंद करते है? और क्या? वो कोई नहीं हमारी इमान आपी है अब वो ही मेरी भावी बन के आएंगी इमान आपी? वो सहीद अंकल की बेटी ओहो भाई एक ही तो एमान आपी है किंग्राट्स यार थैंक यू अच्छा अली एक बात कहूं? हाँ, कहो यार देखो हमारी सारी प्रॉब्लम्स भी सॉल्व हो गई अब हमें अपना फोकस पढ़ाई की तरफ भी करना चाहिए तुम्हें पता है ना, हमारा फाइनल यार है हमारी ग्रेट्स अच्छे नहीं आएंगे तो फिर क्या होगा? हम् सही कह रही हो एसे पढ़ाई का तो बहुत नुकसान हुआ है चलो ठीक है आज से पढ़ाई शुरू और बाते बंद कल से मुझे काल करने की कोई जरो इतनी है माडम ओ हो, चलो ठीक है फिर मैं काल काट रही हूँ अरे, मैं कल की बात कह रहा हूँ यार अज़े चलो सही है यार, कल कॉलेज में मिलते हैं ठीक है? बाई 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 बच्पन से लेकर आज़ता हूँ सिर्फ तुम्हे ही अपना माना है माँ किसी दूसी लड़की का ख्याल तक किया आया मुझे मैं हमेशा से तुमसे मौपत करता है बस कभी कहनी पाए लेकिन आज आज सब कुछ कह देना चाहता हूँ बहुत प्यार करता हूँ तुमसे और बादा करता हूँ तुम्हे हमेशा फुछ रखो कभी कोई दुप नहीं पहुचा हूँ तुम्हेरा साथ लोगी नहीं हो शादी करो कि मुझसे तुमसे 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 बहुत जरूरी बात करनी है मुझसे तुमसे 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 तु लेकिन मामा इतनी जिल्दी भी क्या है एकलीज मुझे सोचने का मौका तो दे मीकू को तुम बच्पन से जानती हो तुम्हारी तु मीकू के साथ बहुत बनती है तो फिर सोचने की क्या जूरत है तुम बस हमें ये बताओ कि तुम्हें मीकू पसंद है के नहीं बाकी बाते हम पर छोड़ दो मीकू में कोई बुराई नहीं है का मतलब है कि मीकू तुम्हें पसंद है हम हा कर दे जैसे आप टी मरसी सदा खुश रो अल्ला में तुह है नसीब अच्छे करे मैं जाके ये खुश ख़बरी सईद को सुना दू हो तो बेचे नहीं से इंतजार कर रहे होंगे गुद नाइट अल्लाओने कम सभी साब कैसे हैं आप बेवक्त फॉन करने की माफी चाहता हूं जानता हूं कि इस वक्त आप उरास्ते में नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है आपका फॉन आया है तब खायरेत है ना बस आपको एखुश ख़बरी देनी थी वह जैसलि rats अपने कहा था कि आमान बेटी से मौडुम करनो तो हमने उन से पूछ लिया है उनकी तरफ से हां है हां कर दी माशाओलہ माशाओला बहुत बाट मुबारोखो आपको यह मुबारोखो जी जी लगता है ये टूर की शुरवाद बहुत लगी सावी तो ये मेरे लिए जी नहीं आप तो इमान बेटी हमारी अमानत है आपके यहां मैं जैसी वापस आता हूं टूर से फिर आपको फोन करूँगा और हम आ जाएंगे रिश्टा लेके जी जी आपके हमानते जब चाहें भी आकर ले जाएंगे नहीं नहीं साइच साव बहुत धूमधाम से शादी होगी मैं कोशिक करूँगा टूर जल्दी खतम हो जाए तो पहर हम रिश्टा लेके आपके घर आ जाएंगे जी जी आप अपना बिजनिस टूर कम्ट्लीट करें उसके बास जब आप आएंगे तो पर बैट कर बात करतें जरूर भाबी और इमान को मेरा बहुत प्यार दीजेगा जी जी खुदा आफिस खुदा आफिस खुदा आफिस कि यतलनी और भी और भी खता करतें म मम आप मैप हाम तुम जल्दी से तैयार हो ज़ाओ कुटा है कुप कहीं जाना है नहीं जाना ए नहीं एंकल अंटick याए तुमारी बख़्िए के लिए अंकल और अंटी? रेली? जर जल्दी से तयार हो कि निचा आज़ाँ ओके मामा मतलब अली ने अंकल अंटी को मजबूर करी लिया कहा भी था पेपर जोने तो जर अंकल आज़ाँ प्रके में आज़ाँ कि एंटी कि विशारतिन तयार होगी हो? जी मामा जल्दी से चलो बटा वो तमारे इंतजार कर रहे हैं मामा मीकु भाय आगर क्या? अभी नहीं आया आता ही होगा जल्दी हो वेट आटी को सराम करों बहुट ढीट हो तो इतनी बेज़ती हो जाने के बावजूद भी तुम चाहते हो कि मैं तुमसे बात करूँ आखिर कब तक तुम अपने चेरे पर ये नकाब ओड़े रखोगे किसी ना किसी दिन तो तुमारी असकिया सामने आही जाएगी ना तुम सिर्फ और सिर्फ मुझसे बद्ला लेना चाहते और कुछ नहीं हर्गिस नहीं मैं क्यों भला आपसे बद्ला लेना चाहूंगा तुम्हें जरा सी भी शर्म नहीं आई इतनी बेस्ती किये तुमने मेरी सब के सामने आपने जूट क्यों बोला मामा के अंकल आंटी आए मैं तुम्हें जवाब देने की पाबार नहीं हो और वैसे भी क्या वो तुम्हारे अंकल आंटी नहीं है मैंने बस तुम्हें नाम नहीं बताया, तो क्या हुआ? लेकिन मामा तुम खामोश रहो वैसे भी ये सारा तुम्हारा बहलाया वा फसाद है क्या? मेरा? जी हाँ तुम्हारा तुम उसका गलत बात पे साथ इसलिए दे रहे हो ताके तुम्हारा रास्ता साफ हो जाए मामा कैसा रास्ता आप कैसी बाते कर रही हैं ज्यादा मासूम बनने की जरूरत नहीं है तुम जो ये अपनी बनमानी कर रहे हो ना तुम चाहते हो कि मिशाल भी बिलकुल वैसा ही करे ताके कोई तुम पे उंगली ना उठा सके हद करती हो तुम भी फरी कभी तो अकल से काम ले लिया करो कुसूर किसी का इल्जाम तुम किसी को दे रही हो ये सब पहले से तैश होगा है कि मिशाल का रिष्टा अलिए होते वे नहीं हो सकता आप आप अच्छी तरह जानती है कि जानती हूं मैं तुमने जो बाते उनसे मनसूब कर रही है पो प्लीज आप मामा से मत उलचे मैं समझाता हूं इने बहुद धीट हो तूँ इतनी बेज़िती हो जाने के बावजूद भी तुम चाहते हो कि मैं तुमसे बात करूँ आखिर कब तक तुम अपने चेरे पर ये नकाब उड़े रखोगे किसी ना किसी दिन तुमारी अस्किया सामने आही जाएगी ना तुम सिर्फर सिर्फ मुझे से बदला लेना चाहते और कुछ नहीं हर्गेझ नहीं मैं यून भूला आपसे बदला लेना चाहूंक歹 ताके तुम मेरी flood को मुझे सी दूर कर सको इसी तुम मिशार को मेरे फैसलों के खिलाफ से मुनाफकत नहीं होती आपा अज़ादें से, मैं जबान दे चुकी हूँ, और इसकी शादी जुबेर से ही होगी, यह मेरा आखरी फैसला है। के विए की काणे की एक सादें। वह्त? नई मिशाल, आणटी ऐसा नहीं कर सकती है। वह कुछ भी कर सकती है, अली. आणले उन लोगको जुबान दी है। लेकिन वो अंकल की खेर मौचूद्गी में जुबान कैसे दे सकती हैं? मैंने कहा ना अली वो कुछ भी कर सकती हैं तुम्हें पता तो है वो कितनी जिद्धी हैं एक दफा जो कह दे हैं वो करके रहती हैं बहरहाल ये नामुम्किन है मैं ऐसा होने नहीं दूँगा मैं अभी पापा से बात करता हूँ नहीं अली अंकल को कुछ बताने की ज़रोत नहीं है वो बिला वज़े परेशान हो जाएंगे अच्छा फाइन तुम रिलाक्स करो मैं कुछ करता हूँ वैसे भी वलीद अंकल और भाई ने अप्रूवल दे दी है तो तुम सिर्फ मेरी हो और मैं तुम्हारे रिष्टा किसी और से होने नहीं दूँगा अच्छा लिसन मैं बुको नहीं बता रहा तो तुम ना परिशान होगी और ना रोगी ना ख्याल रखना कल मिलते बाई आली क्या होए क्या पिर कुछ पहरी न कर दिया मामा आखिर आउंटी को वो हमसे प्रॉब्लम क्या है? तो वो क्यों मार लिए इतने मसले खड़े कर रही है? बेटा उसके दिल में चोर है वो नहीं चाहती कि हम उसका असली चहरा देखें असली चहरा? क्या कहना चाहती हैं आप? मैं तुम्हें बताना तो नहीं चाहती लेकिन बहुत हो गया आज तुम्हें हकीकत बताई दूँगी माहम की जब डेथ होई थी तो मीकू बहुत अकेला हो गया था वो सारा वक्त अपनी माँ को याद करता था अदास हो गया था तो हमने वलीद भाई को मश्वा देया कि वो शादी कर ले ताकि मीकू की जिंदगी में मा की कमी पूरी हो सके तो वलीद भाई ने फरे से शादी कर ली और उसे बादा ले लिया कि अब उसका हमेशा ख्याल रखेगी लेकिन उसने ऐसा कभी भी नहीं किया पहले दिन से उसके साथ सतेलो जैसा सलो किया वलीद के पीछे तो उस बचारे पे तशद्द करती थी वो बचारा डर के मारा कुछ बोली ने सका और जब हमें ये बात पता चली तो अफकोर्स हमने मीकू की साइड ली इस पे फरी हमसे बहुत चड़ना शुरू हो गई इसलिए वो हमसे ये बदला ले रही है और तुमें इतना नापसंद करती है ओ माइ गाड वो इतना पुराना बदला हमसे उतार रही है हाँ अब मुझे बताओ कि उसने क्या किया है आँटी ने मिशाल के लिए दूसरा रिष्टा ढूंड लिये आज लड़के वाले उसे देखनी भी आए थे और आँटी ने उने अपनी जबान भी दे दी है मुझे यही उमीद थी उससे उसका निफसाती मर्ज अब दिन पागल पन में बदलता जा रहा है तबाह खराब हो गया उसका अपनी जिद में अपनी बच्चों की भी जिन्दी की दबाह कर रही है बट अब मैं यह बर्दाश नहीं करूंगी मैं अभी वलीद भाई से बात करूंगी मामा प्लीज आप भुस्दा मत करें मुझे कुछ टाइम चाहिए मैं सुशन चाहता हूँ कि मैं क्या करूं अच्छ ठीक है बेटा तुम सोच लो और हमें बता देना तर एक बात याद रपना मिशाल बहुत अची लड़की है उसके अग्यांस फैसला मत करना हाँ मामा की बात उसे बहुत तक्लीफ होती है मझे बहुत जाद है जानती हूँ तुम्हारा चेहरा बता रहा है कि तुम कितने दुखी हो मुझे समझ में नहीं आरा कि मामा को कैसे अपींद्रा जैसा वो सोच रही है मैं ऐसा बिलकुल नहीं मेरे दिल में उनके खिलाफ कोई बुरा है नहीं तुम जितना उनके करीब जाओगे उतना तुम पर शक करेंगी तुम्हारी नियत साफ है मिकू तुम आंटी को उनके हाल पर छोड़ दो कभी ना कभी तो उन्हें असास होई जाएगा मुझे अपनी परवा नहीं है बस मिशाल के बारे में सोचते वो कुछ नहीं है तुम में बता है कितना रोई है वो मेरे सामे और मैं कुछ भी करनी बारा हूँ तुम अंकल से बात करो वो अंटी को समझा सकते है अपा तो बिसने स्टोर के लिए भाहर कहे है उन्हे प्रॉब्लम बता के तंगनी करना जाता कब आरे अंकल अगले अफते हाथ हो ठीक है ना तब तक तुम चुप रहो अंकल आंटी को समझा देंगे हूँ और कुछ हो भी नहीं सकते अच्छा तुम अटाओ कि इनाई से बात हुई तुम्हारे नए लिकिन सोच रहे है आज उसे कॉल करूँ और उसे ये बता हूँ कि जिस अड़की से तुम शादी करना चाहते हो वो मैं हूँ एक मिनट उसने मुझे बताया था कि वो अगले हफते पाकिस्तान आ रहा है हाँ तो तो फेर ये कि उसको कुछ पताने की ज़रूद नहीं क्यों अरे क्यों छोड़ो उसे सप्राइज देंगे ना ग्रेट आइडिया ये तो मैंने सोचा ही नहीं अब तो नाइल को पाकिस्तान आ के रही पता चलेगा आइडिया अच्छ है वहाँ बहुत इनों बाद आरे हैं मुझाए येस सानक वापा वापा पिड़ेर से बाद आपने पून किया..., कैसी चाई हाँ साबाब मैं मैं बस ठीकी हूं बाकी सब इसेंगर पर हाँ साबाब वैसे तो सब ठीक है बस मुझे तुमसे जूरूरी बात करनी थी जी आपर मैं जानती हूँ आप क्या बात करना चाहती है मुझे अली ने सब कुछ बता दिया ओओ मैं समझी थी कि इतनी बड़ी बाते हैं चुपती कहा हैं और वैसे भी मिशाल हमारी अमानत है आपके पास हम उसे बेखबर कैसे रह सकते हैं तो क्या सर्मत को भी पताए के नहीं अली और मैंने डिसाइड किया कि हम सर्मत को अभी कुछ नहीं बताएंगे वलीद भाई का इंतिजार करेंगे तो फिर कुछ बात करेंगे अच्छा हुआ सर्मत को कुछ नहीं बताया वरना उसे तो बहुत दुख होता सबा तुम जानती हो बस फरी बेवकूफी में ऐसे उल्टे सीधे फैसले कर लेती है जिसका किसी को कोई फाइदा ना हो वो बेवकूफ नहीं है आपा जो तकलीफ वो हमें देना चाहती है न वो उसमें काम्याब हो गई है कल से एक पल्स को नहीं मिला मुझे जानते हूं सबा तुम और अली के सजियत से गुजर रहे हो लेकिन तुम फिकर मत करो देखो फरी चाहे जितने भी हाथ-पाउं मार ले कुछ नहीं कर सकती होगा वही जो विलीद चाहेगा और जो भी होगा वो मिशाल की मर्जी से होगा बस तुम फिकर मत करो सब चीक हो जाएगा ठीक है आपा विलीद भाई के आने का भी हम इंतजार कर लेते हैं आप अपना ख्याल रखेगा खुदाफिस खुदाफिस तुम्हार में तुम्हारी माँ हो तुम्हारा बुरा क्यों चाहूंगी बेटा तुम्हारी भुपो और मीकू तुम्हें बेवगूफ बना रहे हैं वो सिर्फ तुम्हें मुझसे दूर करने की कोशिश कर रहे हैं क्यों दूर करना चाहरे हैं मामा उन्हें क्या दुश्मनिया आपसे बेटा तुम्हें नहीं समझोगी प्लीज इस बात को छोड़ दूए मामा प्लीज मुझे बताए उन्हें क्या दुश्मनी आपसे, आप क्यों की मुखालफ़त करती है? क्योंके वो चाते हैं कि तुम बिल्कुल वैसी जिन्दगी गुजारो जैसे मैंने गुजारी थी कैसी जिन्दगी मामा आप क्या कहना चाहिए प्लीज बताएं उन्होंने मुझे बहुत सुन किया मीकू, सबा, सर्मत हमेशा उन्होंने यही कोशिश की कि वलीद मेरे खिलाफ हो जाए इतनी जूटी जूटी बातें कहीं मेरे लिए कहते थे कि मैं मीकू को मारती हूं उसका ख्यार में रखती और तुम्हारे बाप ने भी हमेशा उन्ही का साथ दिया बेकुल मेरे किसी बाप पे भरोसा नहीं किया हमेशा उन्ही की बात मानी मैं बेकुल अकेली रह गई थी लेकि मैंने यह सारा जूट पता है क्यों साथ सिर्फ तुम्हारे खाथ क्योंकि मुझे यकीन था कि बड़े होके तुम मेरा साथ दोगी और आज भी ये सबा सरमत ने ये फैसला क्यों किया है सिर्फ इसलिए क्योंकि वो चाहते है कि मैं दुबारा से केली हो जाओ इसलिए मैं उनकी मुखालफत करती हूँ क्योंकि मैं तुमें एक होना नहीं जाती है मकर मामा वो तो हर्मीकू वो तो चुन-चुन के मुझसे बदले लेना चाता है उसको इस बात से कोई गर्ज नहीं है कि तुमारी जिंदेगी कैसी गुजरेगी उस सिर्फ मुझे अजियत देना चाता है क्लीज मिशाग मेरी बात को समझने की कुशिश कर आजीम साब आपको हर चीज पे नजर डख नहीं होगी मैंनी चाहता कि पापा की गयर मौजुद्गी में कोई भी काम पेंडिंग दे रहे आपे कर मत करें सर सारा काम ताइम पर हो जाएगा जी सरी एक रूचेक से इस पे भी सिर्च चाहिए ता आपे अच्छा अच्छा और जो नया प्रोजेक्ट है उसकी प्रेसेंटेशन मुझे आज शाम को ही चाहिए जी सर्फ को जाएगी एली चाहिए और कुछ नो सर्थ थैंक्यू हेलो ठीक है भाई बिजी रहना अच्छी बात है कि इंसान को अपने दोस्तों को भी बग देना चाहिए नहीं नाइज कैसा है तो स्वरी यार बहुत जबहां सोचा तुझे कॉल करने के लिए लेकिन टाइम ही नहीं मिला वो असल में पापा भी भार गया है ना लंडिन में तो कामें मस्कूफ रहते हैं और तुमने मुझे बताया भी नहीं सॉरी यार मैं समझा कि पापा ने तुझे राप्ता कर लिया होगा लेकिन एनिवेस मैं तुझे उनका नमबर सेंड कर दूँगा खुद बात कर लेना ओके ओके भाई कर लूँगा तुम मुझे ये बताओ ये वो लड़की कौन है जिस तुम शादी कार रहे है कौन सी लड़की ये भाई इतना अंजान बनने की विज़रूत नहीं है वही लड़की जिसके बारे में तुम इमान को बताने लगे थे और उसे भी नहीं बताया कितना गुन्ना है तुम हवा भी नहीं लगने दी भाई जब ऐसी लड़की है ही नहीं तुम बताओंगा किस बारे में वो तो मैंने ऐसी इमान के साथ मज़ाग किया था, वो खामगा सीरिस हो गया तो क्या तुने शादी करने का भी मज़ाग किया था? नहीं, बोसाची, मैं शादी करनी है ना, तो पहले मुझे करनी हो तो कुई लड़की ढूने तुमारे लिए? जी, नहीं, थैंक यू, ये काम में खुद कर सकता हूँ, तु अपने लिए लड़की ढूने? ये भई, पाकिस्तान आउंगा तो ये जिम्रदारी भी मामू और मामी को सौंप दूँगा अच्छा, तो वापसी कह रात है? कब आ रहा है? यार, बिजनस एक दफा सेट हो जाए, फिर चकर लगाँगा इंशालो पर, जल्दी लगा यार, मैं और इमान बहुत मिस्करते हैं तुझे, तो मार्च तक नहीं बदले, फिकर ना करो, जल्दी मुलगात होगी, फिर ओती ये बाता, टेक केर, राइ खानदान बहुत अच्छा है, वलीद, और लड़का भी बहुत अच्छा है, अभी अभी अमेरिका से पढ़के आए, अम्बीए है, हाँ ठीक है, मिशाल से थोड़ा सा बढ़ा है, लेकिन इससे क्या फरक पढ़ता है? फरी भले वो आसमान से उत्राओ, मैं उसका रिष्टा वही करोगा जहां मेरी बेटी चाहेगी, तो क्या लग रहे तुमें, मैं तुमसे बिला वज़े बात करी हूँ, बात की है मैंने मिशाल से, और वो बहुत खुश है इस रिष्टे से, ये कैसे हो सकता है, मेरे जाने से पहले तो वो अली को पसंद करती थी, फिर अचानक तुमारी ये सब बाते है, मुझे तो कुछ समझ नहीं आरा, देखें वो बच्ची है, जिजबाती है, लेकिन हम उसके माबापे हमें जिजबाती होने की जरूरत नहीं है, हमें वो ही फैसला करना चाहिए जो हमारी बेट अगर तुम घलत बात करोगी, तो तुमारी बाते कोई नहीं मानेगा, मैं वापस आके मिशाल से खुद बात करूँगा, और दूसी बात प्लीर, इस किस्से के बारे में मुझे घड़ी घड़ी फोन करने की कोई जरूरत नहीं है, मैं बहुत काम कर रहा हूं, बहुत मैं हम एलत की कि बात की कि बात के बात प्रंट है, मैं प्रेट आएटल, तो तुमारी फोन प्लीर, इस खुमारी तुमारी। तुटा हर रिष्टा, जो तू रूठा चाही जानना चाहती हूँ मैं, कहीं ऐसा तो नहीं, कि मामा ठीक हो, आप मेरी यार में मामा के बदले ले रहे हूं विशल, मुझे यकीन ही आरा कि तुम मुझसे ऐसी भी बात कर सकती हैं मैं दोका दूँगा तुम मैं दोका दूँगा, तुम से जूप बोलूँगा, हो सकता है यह कैसी मुश्किल है, कैसा इंतहा, रवा मेरे या मुझे को इतना तो बता, ढूँडने उसको मैं